हेलो एवरीवन, nav bharti परिवार में आप सभी का स्वागत है। बीएड सेकेंड ईयर के पेपर ट्वेल्थ Environmental_Education पर्यावरणीय शिक्षा की यूनिट फर्स्ट एनवायरनमेंट व Ecology यानी पर्यावरण व पारिस्थितिकी के टॉपिक पारिस्थितिकी का अर्थ व शाखाओं के बारे में हम इस वीडियो में पढ़ेंगे। इससे पहले के वीडियो में हमने पर्यावरण का अर्थ, प्रकार व महत्व के बारे में जाना था। स्टूडेंट्स, पर्यावरण ही एक, पर्यावरण का ही एक महत्वपूर्ण भाग Ecology होता है, या यूँ कहें कि Ecology में किसी भी प्रकार का असंतुलन संपूर्ण पर्यावरण को असंतुलित कर देता है। अर्थात पर्यावरण मुख्य रूप से पारिस्थितिकी पर निर्भर है। तो सबसे पहले जानते हैं पारिस्थितिकी होती क्या है, what is Ecology. पर्यावरण से संबंधित विभिन्न टॉपिक्स मैं आपको बताना चाहूँगी कि आपके कंपटीशन एग्जाम के लिए भी बहुत महत्वपूर्ण है। अतः इस वीडियो में भी आगे आने वाली बहुत सारी ऐसी टर्म्स हैं जो आपके विभिन्न प्रतियोगी परीक्षाओं में पूछी जाती है, तो तो आप सभी टॉपिक्स को ध्यानपूर्वक समझने का प्रयास करें। पारिस्थितिकी का अर्थ, अंग्रेजी भाषा का Ecology शब्द ग्रीक भाषा के दो शब्दों ओइकोस और लोगस से मिलकर बना है। ओइकोस का अर्थ है घर, हाउस या रहने का स्थान, और लोगस का अर्थ है अध्ययन या चर्चा। अतः शाब्दिक अर्थ में पारिस्थितिकी जीवधारियों और उनके आवासों के बीच होने वाले संबंधों का अध्ययन करता है। इस प्रकार पारिस्थितिकी जीव विज्ञान की वह शाखा है जिसके अंतर्गत जीवों के वातावरण के साथ अंतः संबंधों का अध्ययन किया जाता है। मतलब कि अगर हम पारिस्थितिकी की बात करेंगे तो पारिस्थितिकी के अंतर्गत हम उन चीज़ों का अध्ययन करते हैं जिसके अंदर प्रत्येक जीव एक दूसरे से किस प्रकार से इंटरेक्ट करते हैं, किस प्रकार से एक दूसरे को प्रभावित करते हैं और आपस में भी वो किस तरीके से अपने वातावरण के साथ इंटरेक्ट करते हुए वातावरण से प्रभावित होते हैं या वातावरण को प्रभावित करते हैं। इन सब चीज़ों का अध्ययन जिस ब्रांच में किया जाता है, जिस शाखा के अंतर्गत किया जाता है, उसे हम पारिस्थितिकी कहते हैं। अगर बात करें नेचर की, तो ये नेचर अपने आप में एक बहुत बड़ा एक पारिस्थितिकी का एक स्थल है, एक स्थान है जिसके अंतर्गत सभी जीवों का आपसी प्राकृतिक संबंधों का अध्ययन पारिस्थितिकी के अंदर करते हैं। शाब्दिक रूप में इसका अर्थ जीवंत स्थान का विज्ञान, और क्रियात्मक रूप में भी देखें तो पारिस्थितिकी जीवंत स्थान यानी प्राकृतिक वास को अपने अध्ययन का केंद्र रखती है। यानी अगर हम बात करें क्रियात्मक रूप से भी अगर हम पारिस्थितिकी की बात करें तो हम देखेंगे कि जहाँ पर सभी जीव निवास करते हैं, जीवों का आवास है, वहाँ पर वो अपने वातावरण के साथ किस प्रकार से क्रिया करते हैं, किस प्रकार से वातावरण को प्रभावित करते हैं, वह पारिस्थितिकी कहलाता है। आधुनिक Ecology का जनक ऑडम को कहा जाता है। ये सिर्फ आपके याद करने के लिए है कि father of modern Ecology Odum है।
ये डायग्राम आपको अच्छे से समझ में आ पाएगा इस डायग्राम के माध्यम से कि किस प्रकार से Ecology is the study of interactions that take place between organisms and their environment. ये एक Ecology के लिए बनाया गया डायग्राम है कि किस प्रकार से पाए जाने वाले विभिन्न प्रकार के जीव जंतु, पेड़ पौधे आपस में अपने अजैविक कारकों जैसे कि ये विभिन्न गैसें हैं, कार्बन डाइऑक्साइड या सनलाइट है, मृदा है, इनसे किस प्रकार से प्रभावित होते हैं, किस प्रकार से एक दूसरे को प्रभावित करते हैं और जिस ब्रांच के अंदर हम इसकी स्टडी करते हैं इनके इंटरेक्शन की, उसे Ecology कहते हैं। Ecology की कुछ परिभाषाएँ हैं। अर्नेस्ट हैकल ने पारिस्थितिकी को परिभाषित करते हुए बताया कि जैविक तथा अजैविक वातावरण के साथ प्राणियों के अंतः संबंधों का संपूर्ण अध्ययन ही पारिस्थितिकी है। यानी हैकल के अनुसार जो भी जीव जंतु पेड़ पौधे हैं उनका उनके भौतिक वातावरण, चाहे वो तापमान है, मृदा है, जल है, वायु है, उनके साथ किस तरह से उनका इंटरेक्शन होता है, किस प्रकार से वो एक दूसरे को प्रभावित करते हैं, उसके अध्ययन को पारिस्थितिकी कहा गया है। टायलर ने पारिस्थितिकी को ऐसे विज्ञान के रूप में परिभाषित किया है कि सभी जीवों के बीच सभी संबंधों तथा उनके सभी वातावरण के साथ संबंधों का अध्ययन पारिस्थितिकी कहलाता है। एक अन्य परिभाषा के अनुसार पारिस्थितिकी एक बुनियादी क्रियात्मक इकाई है, यानी वह फंक्शनल यूनिट है जहाँ पर सभी जीवंत जीवों और उनके भौतिक वातावरण और उनके पारस्परिक संबंधों को शामिल किया जाता है जो एक विशिष्ट स्थल की इकाई में और उनके बीच में घटित होते हैं। यानी एक पर्टिकुलर प्लेस पर जो भी वहाँ के जीव जंतु हैं और उनका वहाँ का जो भौतिक वातावरण है, अजैविक कारक हैं, वो क्रियात्मक रूप से किस प्रकार से एक दूसरे को के कार्यों को, एक दूसरे के जीवन को या एक दूसरे किसके साथ संबंधों को प्रभावित कर रहे हैं, उसका अध्ययन पारिस्थितिकी कहलाता है। इस प्रकार सभी परिभाषाओं से निष्कर्ष निकलता है कि पारिस्थितिकी प्रकृति में पाए जाने वाले विभिन्न जीव जंतुओं के आपसी संबंधों के साथ साथ उनके जीवन को प्रभावित करने वाले विभिन्न जैविक या अजैविक घटकों का अध्ययन है। यानी जैविक और अजैविक घटक किस प्रकार से आपस में इनको जीव जंतुओं को प्रभावित करते हैं या जीव जंतुओं की विभिन्न क्रियाकलापों के द्वारा वातावरण या भौतिक जो कारक हैं वो भी किस प्रकार से प्रभावित होते हैं, इनका अध्ययन जिस शाखा के अंतर्गत करते हैं उसे पारिस्थितिकी कहते हैं। इस डायग्राम के माध्यम से भी आप देख सकते हैं कि जैविक और अजैविक कारक किस प्रकार से एक दूसरे को प्रभावित करते हैं और उनमें संतुलन बना रहना अनिवार्य है अगर पारिस्थितिकी को संतुलित करना चाहते हैं, पर्यावरण को संतुलित करना चाहते हैं। तो ecology, the study of the relationship between organisms and their environment and the balances between these relationships. मतलब इन जो ये जो इनकी अंतःक्रिया है उसके बीच में भी क्या बना रहना चाहिए, संतुलन। और इसका अध्ययन हम जिस शाखा के अंतर्गत करेंगे वो आपका Ecology कहलाता है।
डायग्राम में ब्लू वर्ड्स में एबायोटिक फैक्टर्स को बताया गया है और रेड वर्ड्स में बायोटिक फैक्टर्स यानी जैविक कारक को बताया गया है। तो विभिन्न जैविक कारक जिनमें कि जीवन है, जैसे कि इंसेक्ट्स है, प्लांट्स हैं, माइक्रो ऑर्गेनिजम्स हैं, रेप्टाइल्स हैं, बर्ड्स हैं, मैमल्स हैं, ये सभी क्या हैं, जैविक घटक हैं। और अजैविक घटक के अंतर्गत air, carbon dioxide, oxygen, sunlight, water, ये अजैविक घटक हैं। ये किस प्रकार से अपने आसपास के वातावरण को, इन जैविक कारकों को प्रभावित करते हैं और जैविक कारक इनसे किस प्रकार से प्रभावित होते हैं, उसका अध्ययन हम Ecology के अंतर्गत करते हैं। पारिस्थितिकी की कुछ शाखाएं हैं जिनके अंतर्गत अलग-अलग उनके आवास का, अलग-अलग उनकी हैबिटेट का अध्ययन किया जाता है। तो पारिस्थितिकी शाखाओं में पहला है स्वयं पारिस्थितिकी, ऑटो Ecology. जब किसी जीव विशेष अथवा एक ही स्पीशीज के सभी जीवों के सामूहिक जीवन पर पर्यावरण के प्रभाव का अध्ययन किया जाता है तो उसे स्वयं पारिस्थितिकी कहते हैं। यानी यहाँ पर एक विशेष बात ध्यान रखने वाली है कि जब वो जो जीव है वो सिर्फ एक ही जाति का होना चाहिए, अलग-अलग जाति के जीवों की बात यहाँ पर नहीं की जा रही है। एक ही जाति, वो किसी भी चीज़ की आप जाति ले लें, किसी एक पक्षी की जाति ले लें, किसी भी एक इंसेक्ट की जाति ले लें, किसी भी फिश की जाति ले लें, यानी किसी की भी उस जाति विशेष का ही वहाँ पर अध्ययन किया जाता है कि वो किस प्रकार से अपने पर्यावरण से प्रभावित होती है। तो उस विशेष जाति का पर्यावरण के साथ संबंध हम स्वयं पारिस्थितिकी के अंतर्गत देखते हैं। नेक्स्ट है समपारिस्थितिकी यानी सिन Ecology. जब जीव के विभिन्न समूहों और उनके पर्यावरण के साथ संबंधों का अध्ययन किया जाता है तो उसे समपारिस्थितिकी कहा जाता है। इसके अंतर्गत देखिए कि हम अलग-अलग समूहों की बात करें, यानी यहाँ पर जाति की बात नहीं हो रही है, जीवों के अलग-अलग समूह, यानी उसके अंतर्गत अगर आप बात करें एक एक्वेटिक एरिया की तो उसके अंतर्गत मछली भी आएगी, टॉर्टोइज भी आएगा, ऑक्टोपस भी आएगा, यानी बहुत अलग-अलग जाति के जीव जब उस पर्यावरण के, उस वातावरण के अंदर रह रहे हैं उस विशेष स्थान पर, उनका अपने पर्यावरण के साथ क्या अंतर संबंध है उसका अध्ययन हम इसके अंतर्गत करते हैं। इसे दो भागों में बांटा गया है। पहला है एक्वेटिक Ecology, जलीय पारिस्थितिकी। नाम से स्पष्ट है, यानी जल में रहने वाले जीवों का इसमें आ, समुदायों का अध्ययन किया जाएगा। तो इसके अंतर्गत जलीय जीवन के विभिन्न समुदायों का अंतः संबंध और उनका पर्यावरण के साथ संबंधों का अध्ययन किया जाता है। डायग्राम में आप देख सकते हैं कि किस तरीके से फिशेस भी दिखाई गई हैं, टॉर्टोइज हैं, जू प्लैंकटॉन्स हैं, ऑक्टोपस है, ये सब अपने आसपास के वातावरण के द्वारा और किस प्रकार से एक दूसरे से भी प्रभावित हो रहे हैं, इसका अध्ययन हम जलीय पारिस्थितिकी के अंतर्गत करते हैं। नेक्स्ट है स्थलीय पारिस्थितिकी, टेरेस्ट्रियल Ecology. इसके अंतर्गत स्थल पर यानी स्थल मंडल पर जीवन यापन करने वाले विभिन्न जीवों के समूह और उनके वातावरण का अध्ययन किया जाता है। डायग्राम में दिखाया गया अलग-अलग स्थल के अलग-अलग एरिया के हैं, चाहे वो घास में रहने वाला है, चाहे वो बर्फ़ में रहने वाला है या कोई जंगल या पहाड़ पे, इन सब का आपस में किस प्रकार से अध्ययन, किस प्रकार से वातावरण से ये प्रभावित हो रहे हैं या वातावरण को प्रभावित कर रहे हैं, उसका अध्ययन हम स्थलीय पारिस्थितिकी के अंतर्गत करते हैं।
यहाँ अब नेक्स्ट है एनिमल Ecology, प्राणी पारिस्थितिकी। एनिमल Ecology के अंतर्गत विभिन्न प्राणियों के आपसी संबंधों और वातावरण का अध्ययन किया जाता है, यानी विभिन्न प्राणी किस प्रकार से, विभिन्न एनिमल्स ही एक दूसरे को किस प्रकार से इंटरेक्ट कर रहे हैं उसका अध्ययन और उनके वातावरण के साथ उनका किस तरह से इंटरेक्शन हो रहा है उसका अध्ययन इसके अंतर्गत करते हैं। पादप पारिस्थितिकी, इसके अंतर्गत सिर्फ प्लांट्स के जो विभिन्न समुदाय हैं, प्लांट्स के जो अलग-अलग स्पीशीज़ हैं, प्लांट्स के अलग-अलग ग्रुप हैं, उसका अध्ययन हम उनके वातावरण के साथ करते हैं। किस प्रकार से कोई पादप एक विशेष वातावरण में अधिक उगते हैं या किस प्रकार से कोई पादप अलग अलग एरिया में नहीं उग सकते हैं, उनका क्या कारण है, उसका अध्ययन हम पादप पारिस्थितिकी के अंतर्गत करते हैं। नेक्स्ट आवास पारिस्थितिकी, हैबिटेट Ecology. यहाँ पर किसी विशेष आवास की बात हो रही है, यानी कोई प्रत्येक जीव का अपना एक निश्चित आवास होता है जिसके अंतर्गत वह आसानी से अपना जीवन यापन कर सकता है, जिसके अंदर वह आसानी से रहता है और जहाँ उसके अपने जीवन यापन के विभिन्न संसाधन उपलब्ध होते हैं वो उसका आवास होता है। तो इसके अंतर्गत जैवमंडल में पाए जाने वाले जीवधारियों के प्राकृतिक आवासों और उनके वातावरण के साथ संबंधों का अध्ययन किया जाता है। डायग्राम में दिखाया गया है कि जैसे ये एक फॉरेस्ट है जिसके अंदर विभिन्न ये एलिफेंट है, ये उसका आवास है। तो एलिफेंट जो यहाँ पर रह रहे हैं इनका आसपास के वातावरण, पेड़ पौधे, जीव जंतु या जो भी वहाँ का तापमान, मृदा है, वायुमंडल, वहाँ का जो वायु है उसके साथ किस प्रकार से ये इंटरेक्ट करेंगे उसका अध्ययन आवास पारिस्थितिकी में किया जाता है। नेक्स्ट है संरक्षण पारिस्थितिकी, कंजर्वेशन Ecology. कंजर्वेशन अपने आप में नाम बता रहा है कि किसी भी चीज़ को संरक्षित रखना, किस प्रकार से उसको हम सहज कर रख सकते हैं। तो प्राकृतिक संसाधनों के उचित प्रबंधन, प्रयोग तथा पर्यावरणीय दृष्टिकोण से उनके संरक्षण के महत्व का अध्ययन इसके अंतर्गत किया जाता है। तो संरक्षण का मतलब है कि हमारे जो भी प्राकृतिक संसाधन जो हमें प्रकृति से प्राप्त हुए हैं, चाहे वो किसी भी प्रकार का संसाधन है, उन्हें हमें अपने भविष्य के लिए संरक्षित रखना चाहिए, उनका अत्यधिक दोहन नहीं करना चाहिए। तो किस प्रकार से यह संसाधन, इनका उचित प्रबंधन हो कि वो सभी के उपयोग में आ सके, इसका अध्ययन हम संरक्षण पारिस्थितिकी के अंतर्गत करते हैं। लास्ट है विकिरण पारिस्थितिकी, रेडिएशन Ecology. रेडिएशन Ecology, इसके अंतर्गत विभिन्न प्रकार के विकिरण, हमें पता ही है कि रेडिएशंस का ह्यूमन बीइंग पे या हमारे एनवायरनमेंट पे बहुत ही नेगेटिव इम्पैक्ट आता है। तो विकिरण और रेडियो सक्रिय पदार्थों का पर्यावरण और जीवधारियों पर पड़ने वाले प्रभावों का अध्ययन किया जाता है कि किस तरीके से ये रेडिएशंस हमारे ह्यूमन बीइंग की लाइफस्टाइल को प्रभावित कर रहे हैं, हमारे वातावरण को प्रदूषित कर रहे हैं, हमारे वातावरण में कितना नकारात्मक प्रभाव डाल रहे हैं। इसी के कारण हम देखते हैं कि आजकल अनेक प्रकार की बीमारियां, जैसे कि बहुत अधिक फैलने वाला जो कैंसर है वो विभिन्न तेज़ी से और बहुत ही अधिक संख्या में लोगों में पाया जा रहा है। तो ये इसका मुख्य कारण विकिरण हो है, जिसके कारण से कि हमारा जीवन प्रभावित हो रहा है। डायग्राम एक स्पष्ट रूप से बता पा रहा है कि जहाँ विकिरण नहीं है वहाँ कितना हरा भरा एरिया है और विकिरण के प्रभाव के कारण वो एरिया किस प्रकार से प्रभावित हुआ है, चाहे वहाँ सूर्य का तापमान है, वहाँ की जलवायु है, वहाँ की बिल्डिंग है या पेड़ पौधे। पारिस्थितिकी यानी Ecology में कुछ टर्म्स हैं जिन्हें हमें समझना बहुत ज़रूरी है। पहली है प्रजाति या स्पीशीज़। ऐसे समान जीवों का समूह जो परस्पर अंतः प्रजनन करने में सक्षम है और सफल संतति पैदा करते हैं, उन्हें हम स्पीशीज़ कहते हैं। यानी जीवों का एक समान जीवों का वह समूह जिनमें कि परस्पर रिप्रोडक्शन करने की क्षमता होती है, अपने समान संतति उत्पन्न करने की क्षमता होती है, उन्हें स्पीशीज़ कह कहते हैं। यानी एक स्पीशीज़ के सदस्य ही परस्पर अंतः प्रजनन या रिप्रोडक्शन कर सकते हैं। जैसे चीता, शेर, कमल और गुलाब अलग-अलग स्पीशीज़ के उदाहरण हैं। प्रत्येक प्रजाति का एक वैज्ञानिक नाम होता है जिसे कि संपूर्ण विश्व में लोग समझते हैं। For example homo sapien human being का नाम है। ऐसे ही uh, गुलाब यानी गुलाब का जो वैज्ञानिक नाम है वो है रोज़ा। नेक्स्ट है निकेत या निच। प्रकृति में अनेक प्रजातियों का एक ही पर्यावास या हैबिटेट होता है। हैबिटेट क्या होता है? जिसमें वह स्पीशीज़ रहती है या वह अनुकूलन के द्वारा उस उस आवास में रहते हुए अपने विभिन्न क्रियाकलापों को करते हुए अपनी संख्या को बढ़ाती है। तो प्रकृति में अनेक प्रजातियां एक ही हैबिटेट में पाई जाती है, परंतु उनके कार्य भिन्न भिन्न होते हैं। तो पर्यावास में किसी भी प्रजाति के कार्यात्मक लक्षण को निकेत या निच के नाम से जाना जाता है। किसी प्रजाति का हैबिटेट उसके एड्रेस के समान है। निच को हम इस तरह से समझेंगे कि यदि कोई आवास है तो वो एड्रेस जिसकी बात कर रहे हैं वो तो उस प्रजाति का हैबिटेट है, जबकि निच को उसके व्यवसाय यानी वो किस प्रकार के कार्य करता है के रूप में समझा जा सकता है। निकेत का तात्पर्य किसी प्रजाति के समस्त क्रियाकलापों और संबंधों के उस योग से है जिसके द्वारा यह प्रजाति अपनी उत्तरजीविता तथा जनन के लिए अपने हैबिटेट के संसाधनों का उपयोग करती है। नेक्स्ट है अनुकूलन या अडेप्टेशन। अनुकूलन किसे कहते हैं? किसी जीव की बनावट या व्यवहार या फिर जीने की पद्धति जिसकी सहायता से वह किसी भी विशेष पर्यावरण में जीवित रहता है, उसे हम अनुकूलन या अडेप्टेशन कहते हैं। फॉर एग्जाम्पल की बात करें तो मछलियों में जो गिल्स या क्लोम्स पाए जाते हैं और फिन्स पाए जाते हैं, वह उनको जो वाटर हैबिटेट है उसके प्रति अनुकूलन का उदाहरण है, यानी वो आसानी से पानी में रहकर जीवित रह सकती हैं। इसी प्रकार अगर हम वाटर के जो भी प्लांट्स हैं, जलीय पुष्पीय पौधों की बात करें तो उनका जो तना है, कास्ट की जो उत्पत्ति की अनुपस्थिति यानी वो हार्ड नहीं होता और उसमें बहुत ही जिसे कहते हैं अल्प विकसित रूट सिस्टम पाया जाता है, क्योंकि उनको किसी भी आधार से चिपकने की आवश्यकता नहीं होती। अगर हम थलीय पादप की बात करें स्थल पर, तो स्थल पर तो क्या है कि पादप को जड़ तंत्र मजबूत रखना पड़ता है ताकि वह जल का अवशोषण और अपने आप को मिट्टी में स्थिर रख सके, लेकिन पानी में के जो भी पादप हैं उनको इस तरह की अनुकूलन की आवश्यकता नहीं पड़ती है। नेक्स्ट है पॉपुलेशन या समिष्ट। पॉपुलेशन शब्द की परिभाषा किसी दिए हुए समय में किसी विशेष स्थान में पाए जाने वाले एक ही स्पीशीज़ के ऐसे जीवों के समूह के रूप में की जाती है जो स्वतंत्र रूप से अंतःप्रजनन कर सकते हैं। यानी अगर हम जब पॉपुलेशन की बात कर रहे हैं तो वहाँ पर एक ही स्पीशीज़ के जीवों के समूह की बात करेंगे कि एक ही स्पीशीज़ के जीवों का जो समूह जिस विशेष स्थान पर किसी विशेष समय पर उपस्थित है तो वो उसकी पॉपुलेशन को दर्शाता है। फॉर एग्जांपल बात करें कि अगर हम कहते हैं कि किसी शहर की जनसंख्या पचास हज़ार है तो वहाँ अभिप्राय हमारा उस शहर में रहने वाले पचास हज़ार मनुष्य या व्यक्तियों से है, जबकि संसार में बहुत सारे अलग-अलग क्षेत्र में बहुत सारे मनुष्य मनुष्य रह रहे होंगे। लेकिन जब अगर किसी शहर की बात करते हैं और उसकी जनसंख्या की बात करते हैं तो उस पर्टिकुलर शहर यानी उस विशेष क्षेत्र की बात वहाँ पर की जा रही है। नेक्स्ट आता है कम्युनिटी या समुदाय। यहाँ पर समझना होगा कि पॉपुलेशन, नेक्स्ट है समुदाय या कम्युनिटी। पारिस्थितिकी में समुदाय या कम्युनिटी उचित तौर पर कह सकते हैं कि जैविक समुदाय से तात्पर्य विभिन्न प्रकार के ऐसे जीवों की पॉपुलेशन से है जो एक ही साथ एक ही हैबिटेट में निवास करते हैं। यानी अगर हम बात करें कि किसी भी एक विशेष क्षेत्र या एक विशेष आवास में रहने वाले अलग-अलग प्रकार के जीवों की, उनकी जातियों की यहाँ पर हम बात कर रहे हैं, तो जो अलग-अलग प्रकार के जीव विशेष आवास में रहते हैं वह वहाँ के समुदाय का निर्माण करते हैं। जैसे कि डायग्राम में दिखाया हुआ है कि इस डायग्राम में अगर हम वाटर हैबिटेट की बात करें तो वाटर हैबिटेट में विभिन्न प्रकार के जीव यहाँ पर नज़र आ रहे हैं, यानी अलग-अलग तरह के जीव हैं और ये सब जीव मिलकर एक समुदाय का निर्माण कर रहे हैं। यहाँ हम देखते हैं पॉपुलेशन और कम्युनिटी में क्या अंतर है, क्योंकि कई बार हम समझ नहीं पाते कि पॉपुलेशन और कम्युनिटी ऐसा लगता है कि एक ही चीज़ है। तो पहले तो हम डेफिनेशन से समझ ही गए हैं, फिर भी एक बार आप यहाँ देख लीजिए कि स्पष्ट रूप से बताया गया है कि एक जाति का जो, एक ही जाति का एक विशेष क्षेत्र में रहने वाला जो समूह है वो तो वहाँ की पॉपुलेशन आबादी कहलाता है, जबकि उस किसी एक विशेष क्षेत्र में रहने वाले विभिन्न प्रकार के पेड़ पौधे और जीव जंतुओं का जो समूह है वो कम्युनिटी कहलाता है। दूसरा, पॉपुलेशन में केवल क्या होता है, अंतर्जातीय संघर्ष होता है। अंतर्जातीय यानी आपस में एक ही जाति के सदस्य हैं तो संघर्ष भी किसी भी चीज़ के लिए, चाहे वो आवास है, चाहे वो उनका भोजन है, किसी के लिए भी संघर्ष होगा। जब समुदाय में होगा तो वो अंतरजातीय संघर्ष होगा, विभिन्न जातियों के बीच में संघर्ष होगा। पॉपुलेशन या समिष्ट अकेले जीवित नहीं रह सकती है, जबकि समुदाय जीवित रह सकता है, क्योंकि समुदाय में तो विभिन्न प्रकार के जीव जंतु हैं। और अगर बात करें लास्ट में पॉपुलेशन, तो पॉपुलेशन अपने आप में एक संपूर्ण परितंत्र या इकोसिस्टम को प्रदर्शित नहीं करता है, क्योंकि इकोसिस्टम में विभिन्न प्रकार के जैविक और अजैविक घटकों का होना अनिवार्य है, जबकि समुदाय एक इकोसिस्टम को प्रदर्शित कर सकता है, क्योंकि समुदाय में विभिन्न प्रकार के पेड़ पौधे, जीव जंतु और उनके आसपास के अजैविक घटक विद्यमान होते हैं। अब बात करते हैं विलोपन की। विलोपन होता क्या है? विलोपन मतलब विलुप्त हो जाना। जब से पृथ्वी पर जीवन की उत्पत्ति हुई है तभी से ऐसी नई प्रजातियां प्रकट हुई हैं जिनमें पर्यावरण के प्रति अनुकूलन पाया जाता है, जबकि कुछ कम सफल जीव यहाँ से विलुप्त हो जाते हैं या मर जाते हैं। तो सामान्यतः विलोपन एक प्राकृतिक घटना है और यह किसी भी, इसका अर्थ हुआ कि किसी भी प्रजाति की मृत्यु हो जाना, उसका नष्ट हो जाना। नष्ट होने के भी क्या कारण है? प्राथमिक कारण तो क्या माना गया है? पर्यावरण, यानी पर्यावरण में होने वाला परिवर्तन या कोई भी ऐसा संघर्ष, जाति, हमने बात करी थी कि एक ही जाति के बीच में संघर्ष हो रहा है, तो कोई भी ऐसा संघर्ष जो उनके विलोपन का मुख्य कारण बनता है। विलोपन उस समय होता है जब किसी प्रजाति का विकास उतनी तेजी से नहीं हो पाता कि वह अपने आप को पर्यावरण के अनुकूल बना सके, ठीक है, क्योंकि पर्यावरण में तो परिवर्तन लगातार हो रहा है और अगर कोई जाति उस परिवर्तन के अनुसार अपने आप को अनुकूलित नहीं कर पाती है तो धीरे-धीरे वह इस पृथ्वी से विलुप्त हो जाती है, ख़त्म हो जाती है। जीवाश्म उन जंतुओं, पौधों तथा अन्य जीवों के अवशेष होते हैं जो भूविज्ञानी काल में पृथ्वी पर रहते थे। तो बाद में क्या होता है, जब कोई भी जाति विलुप्त हो गई है तो फिर उसके जीवाश्म ही हमें इस पृथ्वी पर पाए जाते हैं। अगर हम डायग्राम में देखें तो देखें, एक समय था जब पूरा जो पृथ्वी पर डायनासोर का राज था, लेकिन आज ये बिल्कुल विलुप्त हो चुके हैं। इसी प्रकार ये डोडो पक्षी है, ये भी विलुप्त हो चुका है। अंत में मैं आपको यही कहना चाहूँगी कि हमें किसी भी प्रजाति को इस प्रकृति में बनाए रखना है तो हमें इनका संरक्षण करना चाहिए या इनके संरक्षण के लिए विभिन्न प्रकार के अपना योगदान देना चाहिए ताकि जातियाँ पृथ्वी से विलुप्त ना हो। Thanks for watching. Please like and subscribe.